Hello friends, welcome to my channel. देखिए आपके सामने जो छोटा सा पौधा मैं दिखा रही हूँ वो है नास्ट्रिसियम का पौधा। लास्ट ईयर मेरा गार्डन में बहुत सारा नास्ट्रिसियम का पौधा लगाया गया था और लगता है उसी में से सीड्स गिरा हुआ रह गया और पौधा देखिए कितना सुंदर, दो पौधा एक ही साथ निकल आया। मैं उसी पौधों को निकाल कर देखिए मिट्टी सहित निकाल के स्पैटुला के ज़रिए लेके अब मैं इसे रिपोर्ट करूँगी। रिपोर्टिंग के लिए जो सॉइल मिक्सिंग ज़रूरत है वो मैं पहले से ही करके रखी हूँ और एक पॉट में मैं, थोड़ा सा बड़ा पॉट है, ये दस इंच का पॉट है, उसमें मैं आधा मिट्टी भर के रख ली हूँ। ये जो सॉइल मिक्सर है इसके अंदर है one portion garden soil, one portion है कोकोपीट और वन पोर्शन काउडंग मैन्योर और थोड़ा सा मैं आधा चम्मच इप्सम सॉल्ट और आधा चम्मच साफ पाउडर डाल के मिला के रखी हूँ। अब देखिए वो जो मैं चारा निकाल कर लाई थी मेरा गार्डन का मिट्टी से, उसे धीरे से मैं अपना पॉट पर रख के जो सॉइल मिक्सर मैं बनाए हूँ उसी से भर दूँगी। नया पॉट में जब कोई भी पौधा लगाया जाता है तो उसका अगल-बगल का मिट्टी को अच्छे से हाथ के या कोई भी चीज़ से दबा दबा के उसका अंदर का जितना भी एयर रहता है उसे निकाल देना चाहिए। अगर अंदर एयर रह जाएगा तो फंगस लगने का डर रहता है, जड़ बहुत जल्दी इसके वजह से सड़ जाता है। अब देखिए मेरा रिपोर्टिंग कंप्लीट हो गया है। पानी से पूरा गमला का ऊपर तक मैं भर दूंगी, जैसे थोड़ा सा पानी नीचे से ड्रेन आउट होके निकल जाए। देखिए करीब पंद्रह दिन बाद वही पौधा बढ़ने लगा है, पहले जैसा था उससे बड़ा हो गया है। अब देखिए वही पौधा करीब और पंद्रह दिन बाद और बड़ा हो गया है। अब कुछ ही दिन में इसमें फूल भी आने लगेगा।
ये जो पौधा है और पंद्रह दिन बाद का पौधा है, इसके अंदर थोड़ा थोड़ा कली भी दिखाई दे रहा है। फूल अभी तो हुआ नहीं है, लेकिन लगता है पाँच छः दिन में फूल इसमें आ जाएगा। और देखिए इसका पत्ता कितना सुंदर गोल गोल हरा है, पत्ता भी बहुत खूबसूरत लगता है फूल के अलावा। अब देखिए मेरा पौधा में एक फूल तो खिल गया है, मैं बहुत खुश हूँ इसे देखकर और उम्मीद है और दो चार दिन में और भी कई सारा फूल इसमें आ जाएगा। देखिए पाँच दिन बाद और फूल खिल गया है और उम्मीद है और भी फूल खिलेगा क्योंकि बहुत सारा कली इसमें दिखाई दे रहा है।
अब देखिए चार दिन और बाद का फ़ोटो जिसमें चार फूल तो कम से कम दिखाई दे रहा है। इसे देखकर मैं बहुत खुश हूँ और मेरा पौधा एकदम पीला हो गया है। बहुत अच्छा लग रहा है देखने में।
देखिए और 20 दिन बाद मेरा पौधा एकदम फूलों से लद गया है, एकदम पीला चारों तरफ दिख रहा है पौधा में। और इसमें देखिए आप लोगों को सीड्स भी दिखाई देगा। ये जो है मैं दिखा रही हूँ, ये है नास्ट्रिसियम का सीड्स। यही सीड्स पिछले साल मेरा गार्डन में गिर के रह गया था और उसी में से पौधा निकल आया।
ये जो पौधा मैं दिखा रही हूँ ये भी सीड से उगा है, पर इसे मैं पॉट में नहीं लगाई, गार्डन में ही छोड़ दी। देखिए ये भी कितना सुंदर फूल से भर गया।
ये देखिए ये है पिछले साल का मेरा नास्ट्रिसियम का सीड्स जो मैं रखी थी,
पर ये सीड मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी पौधा उगाने के लिए। पिछले साल का जो पौधा था उसी में से सीड्स जो गिरा था उसी में से सभी पौधा निकल आया।
ये जो नास्ट्रिसियम का फ्लावर है सिर्फ पीला ही नहीं होता, ऑरेंज कलर का भी होता है, पर मेरे बगीचे में फ़िलहाल पीला ही है। और इसका जो पत्ता है वो भी बड़ी खूबसूरत होता है देखने में। एकदम देखिए हरा हरा गोल गोल, एकदम लोटस का जो पत्ता होता है उसी के जैसा देखने में, पर छोटा साइज में होता है। जब भरा रहता पत्तों में बड़ी खूबसूरत लगता है ये पौधा। ओके फ्रेंड्स, नास्ट्रिसियम के पौधों के बारे में जितना भी मेरे पास जानकारी थी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। आज मैं यहीं समाप्त कर रही हूँ मेरा वीडियो। Okay bye.